Hey guys, welcome to Pharma Sansaar. स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके youtube channel Pharma sansaar में। तो आज जो है वीडियो का थर्ड डे है। फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। post code 954 को डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर। तो आज की वीडियो में भी 15 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप अपना टेस्ट लगा सकते हो वीडियो को पोस्ट करके और कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आपके क्वेश्चन कितने करेक्ट रहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। The first question is chlorinated lime should contain chlorine percentage weight upon weight. Options हैं यहाँ पर 5% क्लोरिनेटेड लाइम, 10%, 20% और 30%। तो यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं चार, इसमें पूछा गया है कि जो क्लोरिनेटेड लाइम है उसके पास क्लोरीन की परसेंटेज वेट अपॉन वेट कितनी होनी चाहिए। तो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 4 30, इसका जो है सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the shoulder of oxygen cylinder is painted. तो यहाँ पर, अ, इस पे एक प्रॉपर वीडियो बनाई हुई है, अ, जिस पे आपको सिलेंडर के colour different different, blue colour का सिलेंडर है, ग्रे, ग्रे कलर का है, रेड कलर का है। तो <clears throat> ये सारे सिलेंडर किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, कौन सी गैस इसमें भरी होती है, तो इस पे भी आपको एक, अ, सेपरेट वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगी। तो ऑप्शंस देखते हैं यहाँ पर, black, grey, white and blue. The shoulder of oxygen cylinder is painted, कौन से कलर से पेंट किया जाता है ऑक्सीजन का सिलेंडर, कुछ इस तरह से होगा। इसकी जो न-, यहाँ पूछा है इसका शोल्डर, यहाँ पर शोल्डर जो है वो कौन से कलर से, अ, आपके पेंट रहेंगे, तो वो रहते हैं वाइट कलर। ठीक है, तो यहाँ पर आपको मैं इमेज के थ्रू भी दिखा देती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो वाइट कलर का पेंट है, देखिए यहाँ पर इसके शोल्डर के ऊपर वाइट कलर का पेंट है। अगर डार्क ग्रीन कलर है तो वो हमारे पास आर्गन का सिलेंडर होगा, अगर रेड कलर है तो वो फ्लेमेबल, कोई भी, अ, फ्लेमेबल गैस के लिए होगा। ब्राइट ग्रीन है तो इनर्ट गैसेस के लिए है। और अगर आपसे ग्रे, जैसे कि यहाँ पर पूछा हुआ है ग्रे, ठीक है, ऑप्शन में है, अगर आपको ऑप्शन अगर पता है कि ग्रे कलर जो है carbon dioxide <clears throat> carbon dioxide gas cylinder का जो शोल्डर होता है वो ग्रे कलर का होता है, तो यहाँ पर आप ऑप्शंस और को गलत करके भी अपना राइट आंसर, अ, निकाल सकते हो। ठीक है, यहाँ पर जैसे कि ब्लैक भी ऑप्शन में है तो ब्लैक, अ, जो रहता है वो नाइट्रोजन के शोल्डर के लिए रहता है। ठीक है, नाइट्रोजन का जो सिलेंडर होता है ना, इस तरह का सिलेंडर है ये नाइट्रोजन का, इसका शोल्डर अगर ब्लैक है, ठीक है, तो इससे हमको पता लग जाना चाहिए कि इसमें जो है नाइट्रोजन गैस भरी हुई है। और यहीं पर अगर ये ग्रे रंग का होगा तो हमको पता लग जाना चाहिए कि कार्बन डाइऑक्साइड का है। ये ट्रिक के थ्रू जो है पूरी वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर आप उसको देख सकते हो। वरना यहाँ पर तो डायग्राम को, यहाँ पर वीडियो को पोस्ट करके यहाँ पर आप डायग्राम को देख सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो यहाँ से। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Chloroquine has ऑप्शंस हैं one indole ring, one indole and one quinoline ring, one quinolone ring, one quinoline and one piperidine ring. तो यहाँ पर क्यूनोलोन है, यहाँ पर क्वेश्चन को पूरा पढ़ लें, वो कहना क्या चाहता है, कवि क्या क्वेश्चन पूछना चाहता है, ठीक है। तो यहाँ क्लोरोक्यूइन जो है इसके पास किस तरह की रिंग प्रेजेंट होती है, तो इसके पास एक क्लोरोक्विन के पास जो होती है एक क्यूनोलिन रिंग प्रेजेंट होती है, one quinoline ring. Option number third इसके लिए करेक्ट रहेगा। Next is strong solution of alum is used as reflex emetic, styptic, cavity liner और डिसेंसिटाइजर। जो स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन है अलम का, वो जैसे आपको कशेला होता है ना, ये बिल्कुल एक कशेला तरह का पदार्थ होता है, तो एज अ स्टिप्टिक इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर सेकंड इसके लिए करेक्ट आंसर रहेगा। Mannitol and sodium chloride injection is use as electrolyte repulsion. इसके ऑप्शंस हैं स्टेरॉइड व्हीकल, इरिगेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं हम, एज अ न्यूट्रिएंट्स इस्तेमाल करते हैं, या फिर डायरेटिक्स में इस्तेमाल करते हैं। तो आपको पता है कि जो मैनिटोल है, सोर्बिटोल है, ये डायरेटिक्स की ड्रग है, ठीक है, ऑस्मोटिक डायरेटिक्स का क्लासिफिकेशन के अंदर आते हैं ये। तो यहाँ पर ऑब्वियस है कि ये किसके लिए इस्तेमाल किया जाएगा, डायरेटिक्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैनिटोल और सोडियम क्लोराइड इंजेक्शन है वो यूज़ किए जाते हैं as electrolyte repulsion for diuretics. Next is Roentgen is the Roentgen is unit of radioactivity, unit of absorb dose, unit of measuring ionization radiation and unit of exposure. तो जो रोएंटन है वो यूनिट किस चीज़ की है, तो ये यहाँ पर ऑब्वियस है कि यूनिट पूछ रहा होगा रोएंटन की यूनिट सब में, क्योंकि ऑप्शन में यूनिट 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 ही है। तो यहाँ पर रोएंटन जो है वो एक्स रे और gamma ray, I think gamma rays के लिए भी के एक्सपोजर के लिए एक यूनिट है। तो यहाँ पर और देखिए एक्सप्लेनेशन भी दी गई है आपके सामने। यूनिट ये एक तरह की यूनिट है, रोएंटन एक तरह की यूनिट है जो मेजर करने के लिए for the exposure of X rays and gamma rays, ठीक है। Next is an example of quenching vapour use in Geiger Muller counter is. तो इसको आप कैसे प्रोनाउंस करते हैं वो आपकी मर्जी है, गेगर मूलर काउंटर भी इसको बोल सकते हैं और जो भी आपकी प्रोनाउंसिएशन इसको आप यूज़ करते हो बोलने के लिए। ऑप्शंस हैं argon, helium, chlorine and nitrogen. तो यहाँ पर जो आ, सही ऑप्शन है, सही जवाब है उसका वो है क्लोरीन। जो क्लोरीन है वो एक एग्जाम्पल है क्वेंचिंग वेपर यूज़ किया जाता है जो कि गैगर मोलर काउंटर में, ठीक है। तो क्लोरीन इसके लिए सही जवाब होगा option number third. Next question is identification test for acetate is performed by heating sample solution with equal quantity of oxalic acid. Presence of acetate is, जो एसीटेट की प्रेजेंस है उसको किस चीज़ से डिटेक्ट किया जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें, आइडेंटिफिकेशन टेस्ट किया जा रहा है, कहते हैं एसीटेट के लिए, ठीक है।
वो आप कैसे परफॉर्म किया जा रहा है वो लंबी कहानी इसमें बता दी कि परफॉर्म किया जा रहा है by heating sample solution with equal quantity of oxalic acid. तो सारी चीज़ें आपके थोड़ा क्वेश्चन को बढ़ा दिया, लेकिन इसमें डायरेक्ट अगर बात करते हैं फर्स्ट लाइन और लास्ट लाइन की कि हमारे पास आइडेंटिफिकेशन टेस्ट किया जा रहा है एसीटेट के लिए, तो यहाँ पर प्रेजेंस ऑफ एसीटेट वो किस से हमारे पास डिटेक्ट किया जाएगा, तो ऑप्शंस देखते हैं red colour solution, white precipitate से, करेक्टरिस्टिक अडर से या फिर ब्राउन फ्यू ब्राउन फ्यूम से उसको हम डिटेक्ट करेंगे। तो ये करेक्टरिस्टिक उसके अडर से ही हमारे को पता चल जाएगा कि ये जो है इसमें एसीटेट प्रेजेंट है, ठीक है। तो एसीटेट की प्रेजेंस उसके अडर से पता लगाई जाती है, उसके करेक्टरिस्टिक अडर से। अब उसकी करेक्टरिस्टिक आपको पढ़नी पड़ेगी कि एसीटेट की क्या करेक्टरिस्टिक है, उसके मतलब उसका कलर कैसा है, उसका अडर कैसा है, उसका वेट कितना है, ठीक है, उसका मेल्टिंग पॉइंट या फिर जो भी है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसके लिए राइट रह जाएगा। Next question is a drug which increase the secretion of saliva. Saliva का सिक्रीशन इनमें से कौन करता है? यहाँ पर ऑप्शन है हाइड्रोगोग, एमरगोग, सियालोगोग और चोलागोग। अब ये ऑप्शन थोड़े वैसे हैं, लेकिन आपको आपने अगर पढ़ा होगा तो सियालोगोग जो है वो आपका सलाइवा का सिक्रेशन करता है, मतलब आपके सलाइवा जो सलाइवरी ग्लैंड से आपकी सलाइवा को, आपके जो म्यूकस जो मुंह में सलाइवा होता है उसके सिक्रेशन को इंक्रीज करता है, उस उसको बोलते हैं सियालोगोग, सियालोगोग, ठीक है। अब आप इसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ऑप्शन नंबर थर्ड बहुत आसान क्वेश्चन था ये, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत बार पूछ बहुत बार पूछा जाता है। Next question is which of following is rich source of vitamin C. इसमें से रिच सोर्स ऑफ विटामिन कुछ क्वेश्चन बहुत आसान भी देखो दिए हुए यहाँ पर इस क्वेश्चन इस क्वेश्चन पेपर में। ऑप्शन हैं जेलाटिन, हनी, आर्चिज ऑयल, ये है arachid oil, arachis A R A C H I S, arachis oil, ठीक है, ये है ऑप्शन, और arachis oil and shark liver oil. तो यहाँ पर देखते ही बनता है ये तो कि शार्क लीवर ऑयल जो है रिच सोर्स ऑफ विटामिन ए है। Vitamin B three refer to, इसमें से विटामिन बी थ्री का नाम देखिए यहाँ पर थायमिन, नियासिन, बायोटीन या फिर राइबोफ्लेविन। अब आपको यहाँ पर अगर विटामिन के आपको नाम नहीं याद रहते, उसमें भी आप कंफ्यूज रहते हो, तो इसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएगी, जिसमें कि आपके पास सारे विटामिन आपको कैसे याद रखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर B one, B two, B three, B five इस तरह से आ, मैंने करवाया था थी राई निको बी थ्री, ओ सॉरी बी थ्री निया थी राई निकोपेंट पाई बायो ने फास्को, निको से नियासिन था, तो यहाँ पर बी थ्री के सामने है नियासिन, तो यहाँ पर नियासिन ऑप्शन में है, yes B three option number second इसके लिए सही हो जाएगा। Vitamin B three is refer to the niacin. Next is in first year of cultivation digitalis bear sessile, whorled, alternate and rosette. तो जो ये फर्स्ट ईयर में इसके कल्टीवेशन में डिजिटली बियर रोसेट, रोज जैसा फ्लावर जैसा एक।
Next is Rauwolfia roots collected from dash year old plant. जो रोवोल्फिया है हमारी ड्रग है, देखिए कोग्नोसी से दो क्वेश्चन अभी रिपीट हो गए साथ साथ में। तो रोवोल्फिया रूट जो है आपको यहाँ से आइडिया लग रहा होगा कि बीच में कोग्नोसी के क्वेश्चन कितने आने वाले हैं। अब अभी तक सूटिक्स कवर हो रहा था, थोड़ा सा केमिस्ट्री आया और अब आ रहा है हमारे पास कोग्नोसी। तो यहाँ पर जो रोवोल्फिया रूट्स हैं वो कौन से साल में पेड़ के, उसके कौन से ईयर में, कौन से जब कितने उम्र का हो जाता है वो पेड़ की हम उसकी रूट्स को कलेक्ट करना शुरू कर देते हैं अपनी ड्रग्स के लिए। तो ये है ऑप्शन नंबर सेकंड, तीन और चार साल के बीच में जब वो रोवोल्फिया का पेड़ होता है तो हम उसकी रूट्स को कलेक्ट कलेक्ट कर लेते हैं अपनी ड्रग को फॉर्मुलेशन, ड्रग की फॉर्मुलेशन करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसके लिए correct. Next is which of following is an example of non heterocyclic alkaloid. Options हैं एकोनाइट, लोबेलिया, कोल्चिसिन एंड टीम। तो इनमें से आ, आ, कौन सा एग्जाम्पल है नॉन हेटेरोसाइक्लिक अल्कलॉइड का? तो वो है आपका कोल्चिसिन। ऑप्शन नंबर थर्ड इसके लिए correct. Next is ginning is a process in which bolls are separated from capsules, lintels are separated, trichomes are separated from seeds और इम्प्योरिटीज आर सेपरेटेड। देखिए ये जो जिनिंग प्रोसेस है, गिनिंग बोले या जिनिंग प्रोसेस है, इसमें क्या होता है कि आपके ट्राइकोम्स को सेपरेट कर दिया जाता है सीड्स से। सीड से जो है ट्राइकोम्स को सेपरेट कर दिया जाता है, अलग कर दिया जाता है, ठीक है। तो इसके लिए ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रह जाता है। तो आज के जो 15 क्वेश्चन है वो यहाँ पर समाप्त होते हैं। इस पेपर को हम साथ साथ में सॉल्व कर लेंगे और कल जो है हम जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आऊँगी जो कि एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। इस वाले क्वेश्चन पेपर में जो जीके है वो काफ़ी लेवल की है, जिसमें कि आपकी हिस्ट्री काफ़ी ज़्यादा है, आपकी मॉडर्न हिस्ट्री भी बहुत है, एंशिएंट हिस्ट्री भी है। तो इस तक भी हम पहुँचेंगे, पर साथ साथ में हम अदर जीके के क्वेश्चन को साथ में प्रिपेयर करते रहेंगे जो कि अभी पूछे जा सकते हैं। तो thank you so much guys, keep learning, keep shining.